नमस्कार, मैं Dr. Nivedita आज आपसे बात करूंगी जो कॉमन मिथ्स हैं inhaler के बारे में, उसके बारे में। इनहेलर्स हम जनरली देखा होगा आपने कि एलोपैथिक प्रैक्टिशनर्स उन लोगों को प्रिस्क्राइब करते हैं जिन्हें सांस लेने में दिक्कत हो रही होती है। ज़्यादातर ये केस अस्थमा का या सीओपीडी का होता है। अगर हम पुराने एक दो साल पहले की बात करें तो कोविड केसेस में भी inhaler को बहुत ज़्यादा यूज़ किया गया था। तो inhaler क्यों यूज़ करते हैं, इसका रीज़न ये है कि अस्थमा में आपकी जो lungs हैं उसमें ब्रोंकियोल्स और एल्वियोलाइज होती हैं जहाँ पे गैसेस का एक्सचेंज होता है। अस्थमा में एलर्जेंस की वजह से इनमें सूजन आ जाती है, जिसकी वजह से सांस का आना जाना दिक्कत हो जाती है। तो इसी की वजह से सांस फूलती है, आपको अपने नॉर्मल काम करने में प्रॉब्लम आती है, चेस्ट में पेन होता है, जकड़न लगती है और सो ऑन। इसको, इससे निजात पाने के लिए अस्थमा के ट्रीटमेंट के लिए एलोपैथिक प्रैक्टिशनर्स inhaler को प्रिस्क्राइब करते हैं, जिसमें स्टेरॉइड प्रेजेंट होता है जो आपकी सूजन को कम करता है, जिससे वो जो जगह कम हो गई है, सांस आने जाने का रास्ता जो अवरुद्ध हो रहा है वो धीरे-धीरे ठीक होना शुरू होता है। ये केस अगर किसी का क्रॉनिक अस्थमा है, यानी कि बहुत सालों से उसे अस्थमा है, तो उसे एडवाइस किया जाता है कि आपको कोई दिक्कत हो या ना हो, आप inhaler ज़रूर लेते रहें ऑन रेगुलर बेसिस, दिन में एक या दो बार। इसके मिथ्स के बारे में बात करेंगे, मतलब ऐसी कई सारे मन में अवधारणाएं हैं कि क्या inhaler हम लॉन्ग टर्म पे लेते हैं तो प्रॉब्लम होती है, और अगर होती है तो क्या-क्या प्रॉब्लम होती है। जब हम inhaler की बात करते हैं तो सीधा-सीधा स्टेरॉइड्स उससे जुड़ा हुआ है, और स्टेरॉइड्स के बारे में हम सभी जानते हैं कि स्टेरॉइड्स के बहुत सारे side effects होते हैं, जैसे कि एकदम से वेट बढ़ जाना, आपकी इम्यूनिटी पे इसका प्रभाव आना, आपकी हड्डियों का कमज़ोर हो जाना क्योंकि बोन डेंसिटी इससे धीरे-धीरे कम होती है, और ऑस्टियोपोरोसिस, ऑस्टियोपीनिया के लिए आप प्रोन हो जाते हैं। इसके साथ में आपकी किडनी पे, आपके हार्ट पे इसका प्रभाव पड़ना, और जितने भी क्रॉनिक डिजीजेज हैं उन सभी डिजीजेज के लिए आप प्रोन हो जाते हैं, यानी कि आप में उन डिजीजेज का होने का खतरा बढ़ जाता है। स्टेरॉइड्स का नाम आते ही इन सारी चीज़ों का हमारे दिमाग में ख्याल आता है, लेकिन ये जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि स्टेरॉइड्स आप ले किस तरीके से रहे हैं। आपको स्टेरॉइड्स दिए जाते हैं सिर्फ लोकली। लोकली मतलब आप जब ये दवाई डाल के, अ, मुंह के रास्ते दवाई को ले रहे होते हैं तो ये सिर्फ आपके lungs तक दवाई जाती है, आपके पूरे शरीर में नहीं जाती है। In comparison to oral steroids, मतलब जब हम स्टेरॉइड को दवाई के रूप में खा रहे हैं तो पहले वो दवाई आपके पेट में जाएगी, वहाँ पे एब्जॉर्ब होगी, वहाँ से ब्लड सर्कुलेशन में आएगी और ब्लड सर्कुलेशन के थ्रू जहाँ पे उस स्टेरॉइड की रिक्वायरमेंट है वहाँ पे जाएगी।
इस ओरल मेडिसिन के केस में आपका ये स्टेरॉइड पूरे शरीर पे प्रभाव डालता है, तो उसके अच्छे और बुरे प्रभाव पूरे शरीर पे होते हैं। लेकिन जब हम inhaler की बात करते हैं तो inhaler में वो दवाई सिर्फ आपके lungs में जा रही है। तो जब हम देखते हैं कि अगर मेडिसिन कितने ग्राम में जा रही है तो हम मिलीग्राम्स में दे रहे होते हैं टैबलेट के फॉर्म में, जबकि माइक्रोग्राम यानी कि बहुत ही कम डोज में दे रहे होते हैं inhaler के रूप में। तो ये एक बहुत ही सेफ माध्यम है अगर आप inhaler ले रहे हैं तो। ये दवाई जब आप लेते हैं inhaler के थ्रू तो आधी दवाई ही आपके lungs तक पहुंच पाती है, आधी आपके मुंह तक रह जाती है। तो इसीलिए ब्लड सर्कुलेशन में भी बहुत ही कम अमाउंट में ये आपके जाती है। आपको ये जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि inhaler आप ले कितनी बार रहे हैं और कौन सा inhaler ले रहे हैं। अगर आप रेस्ट्रिक्टेड डोज में सेफ मेडिकेशन ले रहे हैं तो इसके जो side effects हैं बहुत नेग्लिजिबल हो जाते हैं, कोई ज़्यादा प्रॉब्लम आपको नहीं आती है। लेकिन अगर आप इसको बहुत ज़्यादा, मतलब किसी भी चीज़ की अति ख़राब होती है, अगर आप inhaler बहुत ज़्यादा ले रहे हैं और कई सालों से ले रहे हैं तो कहीं ना कहीं इसका साइड इफ़ेक्ट डेवलप होता ही है। तो आपके हड्डियों पे, आपके lungs पे, आपके हार्ट पे, किडनीज पे इसका असर पड़ सकता है बहुत सालों बाद। एक और जो कॉमन Myth है ये ये है कि ये बच्चे और pregnant वुमेन्स inhaler को यूज़ कर सकती हैं या नहीं कर सकती हैं। तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि inhaler में स्टेरॉइड जो दिए जाते हैं वो सिर्फ आपके lungs पर ही अफेक्ट करते हैं। तो आप बेशक बच्चा हो या फिर छोटे से इन्फेंट्स हो या फिर pregnant women हो, वो भी inhaler को यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि अगर नहीं करेंगे तो प्रॉब्लम बढ़ सकती है और pregnant women जो बेबी कैरी कर रहे हैं उसकी ग्रोथ में भी प्रॉब्लम आ सकता है। लेकिन आपको कुछ चीज़ें ध्यान में रखनी है। तो ये एक स्टेरॉयड है, तो आपके मुंह में अगर ये चिपका रह गई है दवाई तो आप प्रोन हो जाते हैं फंगल इन्फेक्शन के, ओरल फंगल इन्फेक्शन, यानी आपके मुंह में फंगल इन्फेक्शन होने का खतरा बढ़ जाता है। आपकी आवाज़ बदल सकती है, आपको सोर थ्रोट हो सकता है, गले में दर्द हो सकता है, इसी तरीके की कुछ प्रॉब्लम्स आपको आ सकती हैं। तो इनसे बचने का उपाय ये है कि जब आप दवाई ले लें उसके बाद अपने मुंह को गर्म पानी से या नॉर्मल पानी से रिंस कर लें, वॉश कर लें, ताकि उसका जो साइड इफ़ेक्ट है वो आपको ना हो, कोई किसी तरीके के इन्फेक्शंस आपके मुंह में डेवलप ना हो। सबसे कॉमन साइड इफ़ेक्ट जो अस्थमेटिक पेशेंट्स जो inhalers यूज़ कर रहे हैं लॉन्ग टाइम से उनमें देखने को मिलता है वो होता है उनकी ग्रोथ। मतलब अगर एक बच्चा बचपन से inhaler को यूज़ कर रहा है तो उसकी हाइट और उसकी हेल्थ में शायद थोड़ा कमी रह जाए, एक सेंटीमीटर दो सेंटीमीटर से लेकर in comparison to other person, क्योंकि उन्हें सांस लेने में, उनको नॉर्मल उनकी ग्रोथ में जो आपकी ऑक्सीजन, ब्लड सर्कुलेशन, इन सब चीज़ों की रिक्वायरमेंट होती है वो in comparison to other person asthmatic patients में कम हो जाती है। तो आपको ये प्रॉब्लम देखने को मिल सकती है। तो कोशिश करें कि आयुर्वेदिक तरीके से या नेचुरल तरीके से अपनी इम्यूनिटी पे आप काम करें और इनहेलर से जितना हो सके आप दूर रह पाएँ और धीरे-धीरे आप अपनी प्रॉब्लम को रिजॉल्व कर सकें, क्योंकि इनहेलर आपको सिम्टोमेटिक रिलीफ दे देती है, आपकी प्रॉब्लम को कंपैरेटिव कंप्लीटली रिजॉल्व नहीं करती है, रिवर्स नहीं करती है। तो अपनी प्रॉब्लम को समझ के उसका निदान समझें, कॉजेस समझें और उसका ट्रीटमेंट प्लान करें ताकि आप एक हेल्दी लाइफ जी पाएँ। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपके मन में कोई भी क्वेश्चंस हैं या अस्थमा के लिए आप ट्रीटमेंट प्लान करना चाहते हैं, डाइट प्लान करना चाहते हैं, आप इन नंबर्स पे फ़ोन करके हमसे बात कर सकते हैं या कमेंट सेक्शन में कमेंट करके भी बात कर सकते हैं।